अध्याय एक, श्लोक बाईस, भगवत गीता। यावत् एतान् निरीक्षेऽहं योद्धुकामान् अवस्थितान् तैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे। अनुवाद, ताकि मैं युद्ध क्षेत्र में खड़े हुए इन युद्ध की इच्छा रखने वाले योद्धाओं को देख सकूं कि किन किन के साथ मुझे इस युद्ध रूपी व्यापार में युद्ध करना योग्य है। व्याख्या, अर्जुन जानना चाहते थे कि वे कौन-कौन से योद्धा हैं जो उनके विरुद्ध युद्ध करने के लिए इच्छुक थे। यह इस बात को दर्शाता है कि अर्जुन को इस युद्ध की कामना नहीं थी, परंतु दुर्योधन ने उनके पास और कोई विकल्प ही नहीं छोड़ा था। अर्जुन के ऊपर यह युद्ध थोपा गया था। यह उनके मन की पुकार नहीं थी। यह युद्ध लड़ना उनके लिए विवशता थी, मजबूरी थी। अर्जुन जिनके साथ उन्हें युद्ध करना था, उन्हें देखना चाहते थे। वे अपने शत्रुओं की योग्यता और क्षमता का आकलन करना चाहते थे। युद्ध का पहला नियम यही कहता है कि आपको अपने शत्रुओं को अच्छी तरह पहचान लेना चाहिए। युद्ध में विजयश्री उसी की होती है जो अपने शत्रुओं को अच्छी तरह पहचान लेते हैं। अक्सर जो दुर्योधन की तरह युद्ध पिपासु होते हैं वह विजय नहीं हो पाते, क्योंकि वे अपने युद्ध की पिपासा के घने कोहरे में घिरे होने के कारण अपने शत्रुओं की क्षमता का आकलन ही नहीं कर पाते हैं। इसलिए जब कुरुक्षेत्र की रणभूमि में दुर्योधन ने पांडवों की विशाल सेना को देख वे भय के कारण अपने आचार्य द्रोण के पीछे जाकर छुप गए और दूसरी ओर विश्व के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर होने पर भी अर्जुन युद्ध के इस नियम का पालन धैर्य से कर रहे थे। इसलिए युद्ध के क्षण में जितनी शांति, धैर्य और एकाग्रता चाहिए वो जीवन के किसी और क्षण में नहीं चाहिए होती है। यहाँ अर्जुन कह रहे थे कि वे साक्षी बनकर अपने शत्रुओं का निरीक्षण करना चाहते थे। सोचने की बात थी कि जैसे ही युद्ध प्रारंभ होने वाला था, वैसे ही अर्जुन श्री कृष्ण से यह नहीं कह रहे थे कि रणभूमि के मध्य यह रथ ले जाइए ताकि मैं अपने शत्रुओं का संहार ठीक से कर सकूं। यद्यपि वे यह कह रहे थे कि मैं निरीक्षण करना चाहता हूँ कि मेरे शत्रु कौन-कौन हैं, वे युद्ध के लिए कितने आतुर हैं। यह बता रहा है कि अर्जुन विचार कर रहे थे और जहाँ विचार होते हैं वहीं मस्तिष्क का उपयोग होता है, जो द्विधा पैदा करने में अत्यंत सक्षम है। युद्ध वे लोग कर सकते हैं जो विचारहीन हैं, जैसे भीम, दुर्योधन या फिर वो लोग जो श्री कृष्ण की तरह निर्विचार हैं। विचारवान मनुष्य युद्ध नहीं कर सकता है। विचारहीन मनुष्य को युद्ध करने की जरूरत ही नहीं होती।
ऐसा मनुष्य अंधा होता है, वह शत्रुओं को देखता नहीं, निर्मित करता है। वह युद्ध पिपासु होने के कारण अपने भीतर ही एक युद्ध लड़ रहा होता है और यथार्थ में भी अपने शत्रु प्रकट कर रहा होता है। विचारवान मनुष्य का मस्तिष्क स्थिर नहीं रहता क्योंकि उसके विचार सदा कंपित रहते हैं। वह अर्जुन की तरह निरीक्षण करना चाहता है, देखना समझना चाहता है और देख समझकर युद्ध नहीं किया जाता, पलायन किया जाता है। निर्विचारवान वह मनुष्य है जो श्री कृष्ण की तरह है। ना वे विचारहीन है और ना वे विचारवान हैं, वे विचारों से परे हैं। विचारहीन मनुष्य चाहे तो विचार कर सकता है, पर निर्विचार मनुष्य विचारों की जटिलता को पार कर चुका है, इसलिए उसे विचार छू भी नहीं सकते हैं। परंतु भगवत गीता के दूसरे महानायक अर्जुन इस समय विचार कर रहे थे तो वह युद्ध नहीं लड़ सकते थे, वह रणभूमि से पलायन ज़रूर कर सकते थे। अगर अर्जुन को कुरुक्षेत्र का यह युद्ध लड़ना है तो या तो उसे भीम और दुर्योधन की तरह विचारहीन बनना पड़ेगा या श्री कृष्ण की तरह निर्विचार बनना पड़ेगा। भगवत गीता के संवाद द्वारा श्री कृष्ण अर्जुन को विचारों की स्थिति से निर्विचार की स्थिति तक ले जाते हैं। अगर आपको मेरी इस श्लोक की व्याख्या पसंद आई हो तो कृपया कर मेरे चैनल the mystic demystify को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा।